वेल आई हाईली रिकमेंड, और मैं बड़ी देर से ये कहता आ रहा हूँ कि अगर आप freelancer हैं तो आपको अपनी website ज़रूर रखनी चाहिए, स्पेशली अगर आप एक website डेवलपर हैं, अगर आप टेक्निकल डोमेन में काम कर रहे हैं तो आपके पास एक अपनी website होनी चाहिए जहाँ पर आप अपना काम सिखा सकें, काम दिखा सकें, सिखा नहीं, काम दिखा सकें। उससे ये होता है कि एक इम्पैक्ट अच्छा पड़ता है, क्लाइंट को थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी मिलता है कि जिस बंदे को मैं हायर कर रहा हूँ उसका वाकई में एक्सपीरियंस है, उसने अपना पोर्टफोलियो भी बनाया हुआ है वहाँ पर एक website के अंदर। देखिए website जब आपके पास होगी, आपके पास पॉसिबिलिटीज़ क्या क्या हैं, आप अपना पोर्टफोलियो इंटीग्रेट कर सकते हैं, वहाँ पर दिखा सकते हैं, आप अपने प्रीवियस क्लाइंट के रिव्यूज़ दिखा सकते हैं, आप अपना कॉन्टैक्ट फॉर्म दे सकते हैं, मे बी आप अपना प्राइसिंग वगैरह की इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप अपनी website पर कर, कर सकते हैं। तो इसका मतलब है कि आपकी अपनी website होगी तो फिर फ़ायदा है। और लेट्स सपोज अगर एक website डेवलपर है और उसने अपनी आज तक website नहीं क्रिएट की तो आ, मेरा नहीं ख्याल कि उसको कोई हायर करेगा कि आप हमारी website क्रिएट कर दें, बिकॉज उसने अपनी ही आज तक नहीं की। तो पहले तो आप अपनी website क्रिएट करें, फिर दूसरे लोगों की क्रिएट करें। और अगर आप एक डिज़ाइनर हैं तो डिज़ाइनर्स भी करते हैं, अपनी वेबसाइट्स बना कर रखते हैं, सेपरेट डेडिकेटेड वेबसाइट्स होती हैं। और प्लेटफॉर्म्स भी मौजूद हैं, जैसे आपके पास बिहेंस मौजूद है, वहाँ पर भी शायद वो बना लेते हैं पोर्टफोलियो। इसके अलावा आप अगर ये भी नहीं करना चाहते तो लोगों ने गूगल ड्राइव के अंदर भी अपने आर्टिक पोर्टफोलियोज़ को रखा होता है, स्लाइड्स भी बनाई होती हैं ऑनलाइन, जैसे गूगल क्लाउड के ऊपर, गूगल स्लाइड्स के ऊपर या फिर कैनवा के ऊपर बनाकर, या फिर और टूल्स अवेलेबल हैं जिस जहाँ पर आप स्लाइड्स बनाकर रख सकते हैं और पब्लिक यूआरएल जनरेट कर, तो लोग करते हैं ऐसे। अगर आप नहीं करते तो फिर इसका मतलब है कि आप सीरियसली नहीं ले रहे इस चीज़ को।